हुद्योग मंत्री का वासी लख्मा विदेश दोरे से लोटाए हैं और उन्होंने विदेश दोरे पर चर्शा की है मंत्री लख्मा ने कहा है कि कानाडा से भारत सो साल पीशे है जिसका कारण है कि वहाँ पर कोई जाती का भेदवाव नहीं है साथ ही कहा है कि कैनेडा में जंगल है जिसके कारण वहाँ पर वायू प्रदिश्वन नहीं है और वातावरण भी उम्दा है उनसे बात की है सुरार एक्सपेस के पॉलिटिकल लेटर पुरुपेश कुपता ने एक हफ्ते तक कैनेडा रहने के बाद कैनेडा के दौरे से उद्ध्योक मंत्री का वसी लखमा लोट आये हैं उनसे बातचीत करते हैं कि आखिर कैनेडा दौरे का हासिल क्या है आप साथ दिन कैनेडा में रहे कैनेडा से क्या कुछ सौगाज साथिजगर के लिए लेकराए है मैं साथिजगर में मैं कनाडा गया था उसके लिए सत्तिजगर का जनता को और सत्तिजगर के मुख्य मंत्री को मैं बदाई देता हूँ एक बस्तर में पाइदा हुआ आदमी को उद्ध्योक बिबाग समालने के बाद मेरको मुख्य मंत्री हमारे आके मुख्य सशू वीट बिबाग के सशू हमारे उद्ध्योक बिबाग के अधिकारी लोक साथ मानी मुख्य मंत्री कभी कार कराम था ना मेरा भी था लेकिन मुख्य मंत्री अपने गर में माताजिगक पबेटीक होने कारण उन्नी जा पाया और सत्तिजगर की सरकार के तरफ से मुझे बिजा है इसलिए मुख्य मंत्री को कोटी से बदाई देता हूँ मैं वहां जाने के बाद कोई बीजिज काली लेकि आने के लिनी गया था वहां से लोगों से मिलना वहां से बेफारी लोग से वहां के सरकार से किस पर कर महाद चल रहा है कैसा सकतिरी गड़ में होना चाहिए इससे बात सित करने में कोई अगर लड़की मांगने जाता है तो एकी दिन लड़की देता नहीं है किसी परकर हम लोग वहाँ देखकर मांगने गए थे मेरा को पूरा उम्मिद है कि कनड़ा सरकार ने जो भी बाती किये वो मदद करने का कोचिश किया अज तुमपरम आटो मोबाइल कमपनी से मुई हुए है और और चीज़े तोर पर बताए कि कमपनी तो उटकी नहीं आएगा अगर या कोई भी जोग पती अगर उस कमपनी को लगाएंगे वो पूरा टेक्निलोजी सत्तिज़गर को देंगे और मदद करेंगे और उसके साथ साथ हमारे गुर्वा बाड़ी जो चल रहा है नाला नदी बान का पानी कि ऐसा उप्योग किया जाए उसकी बारे में भी तर्चा हुआ है हर जरब पुड़ेगा तो हमारा सरकार या सिल उसलों को तनड़ा बेश सकते हैं टर्निंग लेने वो भी आ सकते हैं उस सरकार मदद करने के लिए तैयर है तो यह थे कवासी लगमाए जो कि साफता हुर से कह रहे थे कि कि की प्रकरिया इतनी जटिल है जो इस्थती है जो शराब बंदी को ले करके जो परिस्थतियां इस पर दिश में हैं वो इतनी जटिल है कि एक बार में फैसला नहीं लिया जा सकता है इसके सारे फाइदे और नुकसान काकलन करना पड़ेगा और उसके बाद ही इस पर फैशला होगा कैमरा लोगों की साथ